हेलो एवरीवन, चलिए आज बनाते हैं गेहूं के आटे से बहुत ही स्वादिष्ट मोदक। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चीनी ली है, 1 कप नारियल का बूरा, 1 गिलास गेहूं का आटा और 1 कटोरी घी ली है और ड्राई फ्रूट्स अलग से काट के रख लेंगे। उसके बाद हम डाल लेते हैं इसमें 2 चम्मच घी। घी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि जो आटा है उसे अच्छे से भूनना है, इसलिए तो हम इसे चलाते रहेंगे चम्मच और इसे लगातार भूनते रहेंगे और कम गैस में रखेंगे क्योंकि इसे छोड़ेंगे ना तो ये जल सकता है, तो इसलिए हम इसे धीमी आंच में हमें भूनना है। उसके बाद हम इसमें 1 चम्मच और घी डाल देते हैं और इसे अच्छे से भूनते हैं। इसे भूनते हुए 5 मिनट हो गए हैं। अब मैं देखिए यहाँ पर इसका कलर चेंज हो चुका है। हमें एकदम ऐसे ही टाइप का चाहिए। इसे थोड़ा देर और भूनते हैं और फिर से हम इसमें थोड़ा सा घी और डालेंगे और गैस को कम कर देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर घी और डाल दिया है और फिर मैं इसे भून लेती हूँ। फिर ये अच्छे से हो चुका था तो मैंने इसे निकाल लिया। अब यहाँ पर ये आधा लीटर दूध को उबाल लेना है। उबाल के यहाँ पर मैं कढ़ाई में फिर से 1 चम्मच घी डालती हूँ और उसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालती हूँ, काजू बादाम, और फिर डाल देती हूँ नारियल का बूरा डाल देती हूँ और इसे थोड़ा देर हम भून लेंगे। ये देखिए जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब हम इसमें गेहूं का आटा भुना हुआ उसे डाल लेंगे और सबको अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें हम पीसी हुई चीनी डाल लेते हैं, एक कटोरी जो चीनी थी उसे पीस कर ही डालेंगे तो अब अच्छे से मिल जाएगा ये। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल देंगे। एकदम उबलता हुआ दूध है, एकदम गर्म दूध है। थोड़ा थोड़ा डालने से ये होता है कि इसमें लम्स ना आए, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और सबको मिलाते हुए इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए ये आधा लीटर दूध था। आधा लीटर दूध में इतना लग जाएगा इसमें। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। जब ये अच्छे से मिल जाएगा तो बाकी बचे हुए दूध को इसमें फिर से डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
ये देखिए कितने अच्छे से ये हो चुका है। अब इसमें हम 1 चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे थोड़ा सा ठंडा करके हम इसमें mould में इसे डालेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म है, 5 मिनट ठंडा कर लेते हैं। अब एक बर्तन में निकाल लेते हैं इसे। ये देखिए इस टाइप से बनेगा ये मोदक। तो कैसे बनाना है मैं बताती हूँ आपको। यहाँ पर मोदक के mould में मैं इसे डालूँगी और अच्छे से दबा दबा के इसे भरना है, क्योंकि ये अच्छे से दबाएंगे तो इसका शेप है जो बहुत अच्छे से निकलता है। तो ये बन चुका है मोदक। mould हर प्रकार से आता है, छोटा बड़ा आपको जिस टाइप से होगा मार्केट में आसानी से मिल जाता है। और अगर आप हाथ से बनाना चाहें तो हाथ से भी बन जाएगा। तो ये देखिए मैं इसी तरीके से सभी मोदक को बना लूँगी। मोदक हर प्रकार से बनाया जाता है, सूजी से, गेहूं के आटे से, बेसन से, चावल के आटे से। तो आप किसी भी प्रकार से बना सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम अपनी एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।